हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए August 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि अगस्त मंथ में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है, क्या आपके Partner की एनर्जीज होंगी, क्या आप महसूस करेंगे, कौन सी छोटी-छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप अगस्त मंथ की एनर्जीज को बदल सकते हैं, अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। इनफैक्ट जिस साइन के साथ आप सबसे ज़्यादा रेजोनेट करते हैं, आपको लगता है कि ये साइन आपका है, आप उस साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं August 2024 की Love Tarot Reading. चलिए Scorpios, आप लोगों के लिए देखें कि August 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली अगस्त मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं nine of cups and sealed with a kiss. और ये कार्ड्स कहते हैं कि कुछ टाइम से अगस्त स्टार्टिंग में बहुत एक लव, केयर, प्यार, मोहब्बत आप अपने Partner के लिए महसूस कर रहे हैं। कुछ Scorpios के लिए लिटरली हो सकता है आपको ऐसे लग रहा है कि आपके Partner ही वो एक विश है आपकी जिसको आप मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, वो एक ख्वाब हैं जिनको आप रियलिटी में कन्वर्ट करना चाहते हैं। और यहाँ पे देखिए सील्ड विद अ किस का कार्ड कहता है कि एक फिजिकल इंटीमेसी या फिजिकल कनेक्ट आप चाहते हुए दिख रहे हैं। होता है ना कभी-कभी, स्पेशली जब लॉन्ग डिस्टेंस Relationship होता है, हम फिजिकल प्रेजेंस अपने Partner की चाहते हैं। कुछ के लिए ये भी हो सकता है। और कहीं फिर से मैं कहूँगी ऐसा नहीं भी है, यानी कि आप लोग दूसरी सिटीज़ में नहीं रहते हैं, एक ही सिटी में रहते हैं, तो भी फिजिकल प्रेजेंस अपने Partner की आप ज़्यादा चाहते हुए दिख रहे हैं, एक फिजिकल कनेक्ट ज़्यादा चाहते हुए दिख रहे हैं। और यहाँ पे देखिए मिड अगस्त के लिए चीटिंग एक्यूज्ड का कार्ड कहता है आपको ऐसे लग सकता है कि भाई चीज़ें अनफेयर हो रही हैं। अब देखिए चीटिंग का मतलब सिर्फ और सिर्फ ये नहीं होता है कि कोई थर्ड पार्टी है या फिर आपके Partner किसी और की तरफ आपके अलावा अट्रैक्ट हो गए या आप किसी और की तरफ अट्रैक्ट हो गए। चीटिंग का मतलब अनफेयर एनर्जीज होता है, वो किसी भी लेवल पे हो सकता है। अगर आपके Partner आपसे झूठ बोल रहे हैं या आप झूठ बोल रहे हैं, ट्रांसपेरेंसी नहीं है, या फिर जो टाइम एनर्जी आपको उनको देना चाहिए, उनको आपको देना चाहिए, वो नहीं दे रहे हैं, ये भी चीटिंग होती है। तो देखिए जो भी दो चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने आपको कहा किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से एक अनफेयर एनर्जीज आप महसूस कर रहे हैं। कुछ Scorpios के लिए आपकी तरफ से हो सकता है आपको ऐसे लग रहा है कि भाई आप हंड्रेड परसेंट Partner को नहीं दे पा रहे हैं। कुछ Scorpios के लिए हो सकता है आप Partner की तरफ से आपको ऐसी फीलिंग हो रही है कि भाई जो उनको इस Relationship को देना चाहिए या फिर जो एक कंसर्न केयर आपकी उनको होनी चाहिए वो नहीं रह रही है।
और इसीलिए शायद आप थोड़ा-सा प्रैक्टिकल होने की कोशिश कर रहे हैं, थोड़ा-सा रियलिस्टिक होके चीज़ों को डील करने की कोशिश कर रहे हैं। हो सकता है अपने वर्क पे फोकस करने की कोशिश कर रहे हैं। कोई भी चीज़ रह सकती है इन दोनों, इन दोनों में से या इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड, लेकिन कहीं आप अपनी इमोशंस को नहीं कंट्रोल कर पा रहे हैं, कहीं जो प्यार मोहब्बत आपके मन में उनके लिए है उसको नहीं ख़त्म कर पा रहे हैं और फिर से वो प्यार उमड़ उमड़ कर आ रहा है। और हो सकता है आप इस चीज़ को अपने Partner से एक्सप्रेस भी कर रहे हैं, लेकिन जो भी सरफेस लेवल के लिए आप महसूस कर रहे हैं, डीपर लेवल के लिए भी महसूस कर रहे हैं, साथ ही साथ नेगेटिव थॉट्स अबाउट यू का कार्ड कहता है आपके मन में बहुत एक नेगेटिव थॉट्स भी Partner के लिए, इस Relationship के लिए आ रहे हैं। तो देखिए, फिर से मैं कहूँगी कि इसके बावजूद कि आप बहुत प्यार मोहब्बत महसूस कर रहे हैं, एक नेगेटिव थॉट्स भी साथ ही साथ Partner के लिए आपके मन में आते हुए दिख रहे हैं। और अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए, आपके Partner के लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड है five of wands and addiction. Five of wands का कार्ड कहीं कॉन्फ्लिक्ट की बात करता है। अब देखिए, ये कॉन्फ्लिक्ट सब स्कॉर्पियोज के Partner के लिए डिफर करेगी। कुछ के लिए हो सकता है कि उनके पर्सनल फ्रंट में कुछ इशू है, कुछ मसला है जिसको लेकर आपके Partner एक दुविधा में है, एक उलझन में है या उनका मन उलझन में है। और कुछ के लिए हो सकता है कि आपको लेकर, इस Relationship को लेकर एक दुविधा उनके मन में है, उलझन है, एक कॉन्फ्लिक्ट है। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आपके साथ छोटी-छोटी सी बातों पे आर्ग्यू कर रहे हैं, आपके साथ छोटी-छोटी सी बातों में you know उनका एक लड़ाई वाला एटीट्यूड, या फिर मैं ये नहीं कह रही कि वो लड़ रहे हैं जानबूझ के, लेकिन जैसे होता है ना, सामने वाला आपको सही जवाब नहीं देता, उल्टा जवाब देता है, तो वैसी वाली एनर्जीज उनकी रह रही हैं। एंड डीपर लेवल के लिए एडिक्टेड के कार्ड में अगर आप देख पा रहे हैं तो मेडिसिन्स बनी हुई हैं। हो सकता है कि you know उनकी हेल्थ ठीक नहीं है इसलिए उनका ऐसा नेचर बिहेवियर हो रहा है, या फिर पर्सनल फ्रंट में कुछ इश्यूज मसले चल रहे हैं, या हो सकता है कि आपके लिए बहुत एक एडिक्शन वो महसूस करते हैं, उनको लगता है कि भाई वो आपसे एडिक्ट हो गए हैं और कुछ इश्यूज मसले हैं जिसकी वजह से वो अपना हंड्रेड परसेंट नहीं दे पा रहे हैं और इसलिए एक कॉन्फ्लिक्टिंग एनर्जीज है। देखिए, रीज़न सब स्कॉर्पियोस के Partner के लिए डिफर करेगा क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। कहीं मिड अगस्त में यहाँ पे क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड कहता है बहुत उनके मूड स्विंग्स हो रहे हैं और बहुत इमोशनली लो फील कर रहे हैं। इनफैक्ट मैं कहूँगी कि एक लव केयर उनकी तरफ से भी आपके लिए रहता हुआ दिख रहा है और हो सकता है किसी लेवल पे एक्सप्रेस भी कर रहे हों, लेकिन बहुत you know emotionally up and down वाली एनर्जीज उनकी रहती हुई दिख रही हैं। एंड अगस्त के लिए quickies and nine of pentacles के कार्ड्स कहते हैं कि मन ही मन आपसे मिलना चाह रहे हैं, कनेक्ट करना चाह रहे हैं, हो सकता है फिजिकल कनेक्ट वो चाह वो भी चाह रहे हैं, लेकिन सरफेस लेवल के लिए अपनी इमोशंस फीलिंग्स को कंट्रोल करते हुए दिख रहे हैं। कहीं you know बहुत प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होकर चीज़ों को डील करते हुए दिख रहे हैं। फिर से इस चीज़ को क्लियर कर देती हूँ, जो मन में वो फील कर रहे हैं वो आपको नहीं वो जाहिर होने दे रहे हैं।
कहीं मन में आपके साथ एक फ़िज़िकल कनेक्ट, फ़िज़िकल इंटीमेसी चाहते हुए दिख रहे हैं। सरफेस लेवल के लिए अपनी इमोशंस, फीलिंग्स को बहुत कंट्रोल करते हुए डिसिप्लिन तरीके से रहते हुए दिख रहे हैं और कहीं you know उनकी तरफ से आपको ऐसे लगेगा कि बहुत इंडिपेंडेंट है, शायद आपकी इतनी ज़रूरत नहीं है। या फिर जब हम किसी को प्यार करते हैं ना तो इमोशनली मेंटली डिपेंडेंट हो जाते हैं। उनकी तरफ से आपको ऐसे लगेगा कि भाई मेंटली इमोशनली बिल्कुल इंडिपेंडेंट हैं, इनको किसी चीज़ से कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ रहा है, ऐसा आपको महसूस होगा। लेकिन डीपर लेवल के लिए ऐसा नहीं है, यानी कि मन ही मन ऐसा नहीं वो फील कर रहे हैं। अब देखते हैं कि भाई अगस्त मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए अगस्त मंथ के लिए सबसे पहला कार्ड है इन एंड आउट। तो हो सकता है कि काफ़ी टाइम से या फिर अगस्त स्टार्टिंग में बहुत इन एंड आउट वाली एनर्जीज आप लोगों के बीच में रह रही हैं। कभी तो आप लोग बहुत अच्छे से कनेक्ट करते हैं, कभी आप दोनों ही गायब हो जाते हैं, आप दोनों में से कोई एक गायब हो जाते हैं। या फिर देखिए ये अगस्त स्टार्टिंग में रह रहा है या काफ़ी टाइम से आपके Relationship में रह रहा है। और थ्री ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है शायद इसीलिए या फिर अदरवाइज भी आप लोग अपने प्रोफेशनल फ्रंट, अपने अपने कामों पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं, या फिर आप और लोगों से इस चीज़ को डिस्कस कर रहे हैं और लोगों से इस चीज़ के बारे में बातचीत कर रहे हैं। और देखिए मिड अगस्त के लिए यहाँ पे एविडेंस एंड जस्टिस रिवर्स के कार्ड्स हैं। अब देखिए आपके Partner के लिए यहाँ पे चीटिंग एक्यूज्ड का भी कार्ड था। अब अगर हम इन तीनों कार्ड्स को देखें, कंबाइन करें, तो कुछ यहाँ मैं कहूँगी कि इक्का दुक्का स्कॉर्पियोज और उनके Partner के बीच में इनफिडिलिटी रह सकती है, यानी कि थर्ड पार्टी रह सकती है, आप किसी और की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं या फिर आपके Partner किसी और की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं या Relationship है। मैं फिर से जोर दे के कह रही हूँ, सिर्फ इक्का दुक्का के लिए ऐसा रहेगा। ब्रॉडर लेवल के लिए जो भी अनफेयर एनर्जीज है उसका एक प्रूफ कहीं आप दोनों को ही मिलता हुआ दिख रहा है, या आप दोनों हो सकता है डीपर लेवल पे समझ रहे हैं या एक दूसरे को कह रहे हैं। हालाँकि देखिए यहाँ पर सेवन ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का भी कार्ड है, ये भी कहीं चीटिंग की बात करता है। तो एक you know unfair energies बहुत ज़्यादा रहती हुई दिख रही हैं। जस्टिस रिवर्स भी कहीं अनफेयर एनर्जीज की बात करता है। अब ये किसी भी लेवल पे होंगी, मैंने अभी बहुत क्लियरली आपको समझाया कि चीटिंग किसी भी तरीके से हो सकती है। तो ये एक बहुत ज़्यादा अगस्त मंथ में रहती हुई दिख रही है। या तो आपको ऐसे लग सकता है कि भाई जो एक्सपेक्टेड था को आपके Partner से, या जो उनको करना चाहिए था, जो you know एक उनकी केयर लव आपके लिए होना चाहिए था, वो नहीं रहता हुआ दिख रहा है। एंड हालाँकि देखिए जैसे मैंने बोला कि सेवन ऑफ सोर्ड्स के कार्ड कहता है कि आप लोग शायद इस चीज़ को नहीं एक दूसरे के साथ डिस्कस कर रहे हैं ओपनली, नहीं इस पे बातचीत कर रहे हैं, इस टॉपिक को अवॉइड कर रहे हैं, इस टॉपिक पे अगेन नहीं उतनी बातचीत कर रहे हैं, कन्फ्रंट कर रहे हैं।
एंड यस, यहाँ पे डोंट लीव का कार्ड कहता है कि इन्हीं सब चीज़ों की वजह से या फिर अदरवाइज़ भी मन ही मन आपको ऐसा लग रहा है स्कॉर्पियोस कि आपके Partner कहीं इस Relationship को छोड़ ना दें, एक फियर इन, एक इनसिक्योरिटी हो रहा है, या फिर आप अपने Partner को इसके इन सब चीज़ों के बावजूद भी नहीं छोड़ना चाह रहे हैं। आपको लग रहा है जो भी हो आपको आपका Partner का साथ चाहिए। और कुछ स्कॉर्पियोस के Partner के लिए की भी ऐसी एनर्जीज हो सकती हैं, यानी कि आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक की एनर्जीज ऐसी हो सकती हैं जहाँ पे जो भी इश्यूज हैं, मसले हैं, दूसरे जन को छोड़ना नहीं चाह रहे हैं। एंड ये चीज़ भी बहुत क्लियरली साबित होती हुई दिख रही है कि यस, अनफेयर एनर्जीज़ हैं, कुछ चीज़ें ठीक नहीं हैं, कुछ चीज़ें फेयर नहीं हैं इस Relationship में। और देखिए, अगर मैं ब्रॉडर लेवल की बात करूं तो सभी Relationship में थोड़ा बहुत तो होता ही है, लेकिन जब ज़्यादा हो जाए ना तो हमें पॉज लेकर इस पे अटेंशन देनी चाहिए। और at the end of the day अगर हमें ये Relationship ज़्यादा टाइम के लिए एक सुकून नहीं दे पा रहा, एक पीस नहीं दे पा रहा, तो जितना भी डिफ़िकल्ट हो हमें एंड कर देना चाहिए। और अगर छोटे मोटे इश्यूज़ हैं तो कोई बात नहीं, सिर्फ अगर ये अगस्त मंथ की बात है तो कोई बात नहीं, हर महीना एक जैसा नहीं होता, हर महीने में you know सब कुछ हमारे हिसाब से चले ऐसा नहीं होता। कोई महीना बहुत अच्छा होता है, कोई महीना इतना अच्छा नहीं होता। तो अगस्त कहीं वो एक महीना है जो बहुत अच्छा नहीं रहता हुआ दिख रहा है। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि कुछ गलत हो रहा है, हालांकि देखिए सेवन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है जो कि चीटिंग की बात करता है, evidence, accuse, cheating, justice reverse के कार्ड्स हैं, तो कुछ अनफेयर वाली एनर्जीज तो स्कॉर्पियोज आपको या आपके Partner को महसूस हो सकती हैं। तो ये था स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए अगस्त 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।